तो मैं उमेश आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल में फिर से बहुत बहुत स्वागत करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप जहां भी होंगे बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों, अगर आपने भी Bihar Post Matric scholarship के माध्यम से स्कॉलरशिप फॉर्म फिल किया होगा तो आपके मन में कभी ना कभी ये ख्याल ज़रूर आया होगा कि आखिर हमारा पैसा जो है कब आएगा। तो इसके रिगार्डिंग एक सूचना जारी किया गया है। सूचना के माध्यम से बताया गया है कि आखिर आपका पैसा अभी तक क्यों रोका हुआ है, क्योंकि आप सभी को पता ही है कि पंद्रह मार्च 2022 से पहले जो है सभी लोग का पैसा भेजने के लिए यहाँ पे बात कही गई थी, तो मैंने आपको अपडेट देकर बताया ही था। अब ऐसे में शिक्षा विभाग के तरफ से एक अपडेट निकल के आई हुई है और साफ-साफ कहा गया है कि आखिर आपका पैसा क्यों नहीं भेजा गया है, आखिर इसके पीछे रीज़न क्या है और आपका पैसा जो है कब तक भेजा जाएगा। इस, इसके रिगार्डिंग भी सूचना जारी किया गया है, जिसमें जानकारी दिया गया है, जिसके अनुसार आपको हम बताने वाले हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप है क्या। आप सभी को पता ही है कि जो भी लोग टेंथ के ऊपर जो भी कोर्स करते हैं तो मतलब सरकार से स्कॉलरशिप लेने के लिए आवेदन कर सकते हैं। और वो जो है पहले एनएसपी पोर्टल से होता था, लेकिन अभी जो है बिहार ने खुद का पोर्टल जारी किया है, जिसके माध्यम से बहुत सारे लोग फॉर्म को फिल किए हैं। तो अगर आपने भी फॉर्म को फिल किया था और वेट कर रहे थे कि आपका पैसा कब आएगा, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होगा। अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, प्लीज़ लाइक कर लीजिएगा, क्योंकि आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो वीडियो को लाइक नहीं करते हैं। मैंने यहाँ पे कुछ डेटा लिख कर रखा हुआ है, क्योंकि नोटिफिकेशन में डेटा कुछ दिया गया था। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इसमें कितना लोग फॉर्म फिल किए थे, मतलब कितने बच्चे इसमें फॉर्म फिल किए थे। तो सबसे पहले आपको हम बता दें कि इसमें चार ही कैटेगरी के लोग जो है फॉर्म फिल किए होंगे। S C, S T, E B C और बी सी कैटेगरी के जो भी स्टूडेंट है वही फॉर्म को फिल किए होंगे। जनरल वगैरह वगैरह का इसमें मतलब रहता ही नहीं है, ठीक है। तो जो भी एस सी, एस टी और बी सी, बी सी के छात्र हैं वो लगभग सत्रह लाख चौबीस हज़ार एक सौ तिरपन छात्रों ने यहाँ पे फॉर्म को फिल किया था, जिसमें से आप सभी को पता ही होता है कि फॉर्म फिल करने के बाद आपका जो एप्लीकेशन है सबसे पहले आपका संस्थान के द्वारा अप्रूव किया जाता है। मतलब कि आपका जो भी इंस्टीट्यूट होता है, कॉलेज होता है या फिर जो भी कह लीजिए, वहाँ पर ले आकर फॉर्म को सबमिट करना होता है। आपके इंस्टीट्यूट के जो भी नोडल अफसर होते हैं उनके द्वारा आपके एप्लीकेशन का सत्यापन करके अप्रूव कर दिया जाता है। तो आप अपना स्टेटस चेक कर रहे होंगे तो बताया जा रहा होगा कि इंस्टीट्यूट वेरिफिकेशन कंप्लीट हो गया है, लेकिन यहाँ पे फंसा कहाँ हुआ है, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनका फंसा हुआ है कहाँ, कमेटी वेरिफिकेशन, जो कि आपके जिला लेवल पे होता है। जिला में एक कमेटी बनाया गया है और वही कमेटी जब जांच करती है उसके बाद ही यहाँ पे जो भी स्कॉलरशिप का डिपार्टमेंट है वहाँ पे भेजा जाता है और वहाँ से पैसे सेंड किए जाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि बताया गया है कि संस्थान स्तर पे चौदह लाख उनसठ हज़ार दो सौ अड़सठ यहाँ पे आवेदन अप्रूव कर लिए गए हैं। मतलब कि सत्रह लाख चौबीस हज़ार एक सौ तिरपन आवेदन फॉर्म फिल किए गए हैं, जिसमें से इंस्टीट्यूट लेवल पे जो भी इंस्टीट्यूट होता है, संस्थान होता है, उसके लेवल पर चौदह लाख उनसठ हज़ार दो सौ अड़सठ यहाँ एप्लीकेशन को अप्रूव कर लिया गया है। लेकिन जो जिला लेवल होता है, जो कि आपका कमेटी वेरिफिकेशन करता है, वहाँ पे अभी तक एक लाख उनतीस हज़ार तीन सौ इक्यासी आवेदन ही अप्रूव किए गए हैं, यानी कि सत्यापन किए गए हैं। तो आप देख सकते हैं कि जहाँ सत्रह लाख, जहाँ चौदह लाख और आपका जिला का जो डिपार्टमेंट बनाया गया है वहाँ पे एक लाख उनतीस हज़ार, तो कितना फ़र्क है। तो यहाँ पे शिक्षा विभाग के तरफ से जो इसका सचिव हैं संजय कुमार जी, उन्होंने एक यहाँ पे सूचना जारी किया हुआ, आप यहाँ पे साफ साफ देख सकते हैं, इसी का अकॉर्डिंग आपको हम बता रहे हैं। तो यहाँ पे कहा गया है कि पंद्रह मार्च तक सभी को पैसे दिए जाने की बात कही गई थी, जो कि मुझे लगता है कि वो पॉसिबल नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे जो भी जिला समिति, जो भी जिला के लोग बनाए गए हैं, जिला में जो हेडक्वार्टर बनाए गए हैं जहाँ पे एप्लीकेशन को सत्यापन किया जाएगा, वहाँ पे अभी सत्यापन बहुत कम, मतलब बहुत कम हुआ है। आप देख सकते हैं, डेटा उठाकर देखेंगे तो एक लाख उनतीस हज़ार और चौदह लाख में फ़र्क होता है। तो यहाँ पे क्या हुआ है कि बहुत कम होने की स्थिति में यहाँ पे पैसा अभी पेंडिंग रखा गया है। अब यहाँ पे संजय कुमार ने क्या कहा है कि जो भी जिला के समिति बनाया गया है जहाँ पे कमेटी वेरिफिकेशन किया जा रहा है, उनको चार से पाँच मार्च को एक पहला बैठक करना है और ग्यारह से बारह मार्च को दूसरा बैठक करना है। और इसमें जो भी एप्लीकेशन जिला लेवल से अप्रूव हो गए हैं, यानी कि कमेटी वेरिफिकेशन कंप्लीट हो गया है, उनका पेमेंट जो है भेजने का काम जल्द से जल्द किया जाएगा। बाकी जितने भी लोग हैं उन लोगों का यहाँ पे देख सकते हैं कि मान लीजिए अब एक लाख उनतीस हज़ार यहाँ पे लोगों को पैसे मिलेंगे और बाकी जो भी लोग हैं चौदह लाख में जितने भी लोग बच रहे हैं उनका जो है सबसे पहले कमेटी वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद ही उनको पैसे सेंड किए जाएंगे। तो कहीं ना कहीं इसमें कुछ लोगों को पैसे मिलेंगे और कुछ लोगों को अभी पैसे नहीं मिलेंगे। जिनका कमेटी वेरिफिकेशन हो गया होगा, आप जाकर स्टेटस चेक कर सकते हैं। सिंपल सा है, तो बताने वाली कोई बात नहीं है। वेबसाइट पर जाइएगा और एप्लीकेशन स्टेटस पर क्लिक करके आप अपने एप्लीकेशन नंबर को या फिर जो भी मांग रहा है डालकर चेक कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो अपने यूजर नेम पासवर्ड से लॉगिन करके भी एप्लीकेशन का जो स्टेटस है उसको चेक कर सकते हैं, पता कर सकते हैं। तो वहाँ पे आपको साफ साफ बता दिया जाएगा, अगर आपका कमेटी वेरिफिकेशन नहीं हुआ है, जो कमेटी फिजिकल वेरिफिकेशन बताया जा रहा है, तो आपको वेट करना है, आपके जिला लेवल पर भी वेरिफिकेशन आपका नहीं हुआ है और आपका इंस्टीट्यूट वेरिफिकेशन हो गया है, तो इसका मतलब ये है कि आपने जो फॉर्म को फाइनल सबमिट कर दिया था अपने इंस्टीट्यूट में और इंस्टीट्यूट के द्वारा उसको वेरिफिकेशन कर दिया गया है। और जो लोग का कमेटी वेरिफिकेशन दिखा रहा है उनको वेट करना है, नहीं तो जिला के जो भी कोऑर्डिनेटर बनाए गए हैं उनसे उनको संपर्क करना होगा, कहीं हो सकता है कि वो यहाँ पे अप्रूव कर दे। तो इस तरह के अपडेट निकल के आ रहे थे। जिनका भी कमेटी वेरिफिकेशन हो गया है उनका ही पैसा यहाँ पे भेज जाने की बात फिलहाल कही जा रही है। बाकी जितने भी लोग हैं उन लोगों का जिला स्तर पर वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद ही यहाँ पे पैसे भेज जाने की बात कही गई है। ज़्यादा जानकारी के लिए यहाँ पे जो भी सूचना जारी किया गया है आप इसको एक बार रीड कर सकते हैं, समझ सकते हैं। जहाँ तक मुझे लगा मैंने आपको समझा दिया। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। आपके मन में कोई भी डाउट होगा इसके रिगार्डिंग तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जहां भी हैं सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। Thank you very much.